तो राजस्थान में पानी की कमी होने के कारण लोग सूखी चीज़ों से सब्जियाँ बनाते थे। तो ये दाना मेथी की सब्ज़ी, ये भी बहुत फेमस सब्ज़ी है राजस्थान की और मेरे घर में बहुत पसंद करते हैं इसे रोटी और चावल के साथ खाने को। बहुत ही डिलीशियस रेसिपी है। तो ये तिथि वगैरह में ज़्यादातर बनाई जाती है, पर्यूषण में भी आप इसे बना सकते हो।
इमली या अमचूर की खटाई भी इसमें डाल सकते हो दही की जगह।
ये चना दाल है, ये ज़्यादा कुक नहीं करनी है, इसको वॉश करके हमने थोड़ी देर भिगो दिया था और फिर इसको बॉईल कर दिया था दो तीन तीन विसल तक। तो ये मेथी है, सूखी मेथी, इसको हम थोड़ी देर के लिए भिगो देंगे ताकि ये फूल जाए। ये फूल गई है। अब हम छमका लगाएंगे, उसके लिए हम लेंगे घी और जीरा और हींग, लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे और हल्दी और तुरंत हमको दही डालना है और जो फ्लेम है उसको हाई रखना है और करछी तेज़ी से चलानी है वरना दही फट जाएगा। जब हम दही का छमका बनाते हैं तो उसमें हींग ज़रूर डालते हैं, इसे तेज़ी से चलाना और ये जैसे ही अमलगमेट हो जाए वैसे ही ये तैयार है। यहाँ पर लोग बहुत मिस्टेक करते हैं, इसे कम आंच पे चलाते हैं धीरे धीरे तो ये दही क्या हो जाता है, फट जाता है। अब इसमें हम डालेंगे बॉईल की हुई चना दाल। इसको हल्का सा स्मैश करेंगे जिससे इसमें हल्का सा गाढ़ापन आ जाए, ज़्यादा नहीं करना है। ये चना दाल ओवर कुक नहीं होनी चाहिए वरना ये दाल फ्राई टाइप हो जाएगा कुछ। तो ये डालने के बाद हम डालेंगे हमारी मेथी। आपको जितना झोल चाहिए उस हिसाब से आप पानी डालिएगा। ये गई हमारी मेथी, पानी मैंने निकाल दिया था, नमक एडजस्ट कर लेंगे। और मेथी डालने के बाद ज़्यादा कुक नहीं करना है, आपको चाहिए तभी आप सिर्फ गर्म करने के लिए कुक कीजिएगा। एक बॉयल आने के बाद तुरंत हम इसको बंद कर लेंगे। तो ये तिथि वगैरह में बहुत बनाई जाती है और बहुत टेस्टी लगती है।